हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome है आज के इस नए वीडियो में। और मैं आपको ये पहले क्लियर कर दूं कि जो कुछ भी मैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं ना, वो सारा चीज़, वो सारा मेथड आप अपने किसी भी Redmi, MI यानी Xiaomi और Poco के डिवाइस के ऊपर फॉलो कर सकते हो। और आज का जो टॉपिक होने वाला है वो ये है कि आप किस तरीके से अपने Xiaomi के किसी भी फ़ोन के अंदर MIUI के सॉफ्टवेयर को चेंज कर सकते हो, वो भी बिल्कुल ही सेफ मेथड से। और साथ साथ आप यहाँ पे अपने फ़ोन का रीजन भी बदल सकते हो, यानी आपका एक इंडियन डिवाइस है तो उसमें आप चाइना का रोम डाल सकते हो, इंडोनेशिया का डाल सकते हो, ताइवान का डाल सकते हो, या फिर कोई अदर कंट्री का डाल सकते हो, या ग्लोबल का, जो भी आपको मर्जी है वो फ्लैश कर सकते हो। लेकिन फ्लैश कैसे करना है, कैसे पता चले कौन सा हमारे डिवाइस के लिए सपोर्टेबल है, उसका ग्लोबल में अपडेट अवेलेबल है या नहीं, ये सब कुछ मैं यहाँ पे आपको क्लियर करूँगा। यानी बिल्कुल ही नोब फ्रेंडली वाली चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, ताकि आप अपने फ़ोन के साथ ओएस को चेंज करके जो करना चाहते हो कर सकते हो। और जो भी डिवाइस होता है उसका अगर इंडोनेशिया में वो डिवाइस गया हुआ है और उसका सॉफ्टवेयर अवेलेबल है तो इंडोनेशिया का अगर आप रोम डालते हो ना, तो यहाँ पे जो आपको गूगल का डायलर, कॉन्टैक्ट और मैसेजिंग दिखाई देता है, ये हट जाता है और साथ साथ आपको MIUI का डायलर वगैरह देखने को मिलता है। बाकी अदर कंट्री में तो अभी सब जगह गूगल का ही है, बस इंडोनेशिया का बचा हुआ है। तो ये देखना होगा आपको कि आपके पास जो भी डिवाइस है उसका इंडोनेशिया का रोम अवेलेबल है या नहीं। अगर नहीं है तो भाई बैड लक है, लेकिन हाँ चाइना का रोम अवेलेबल है तो चाइना वाला डालोगे तो वहाँ पर आपको MIUI का डायलर वगैरह देखने को मिल जाएगा। तभी फिलहाल मेरे पास जो ये फ़ोन है जिस पर मैं ये मेथड करके दिखाऊंगा वो है मेरे पास Xiaomi का 11 lite ne 5G, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, लिखा हुआ आपको मिल जाता है नेम। और ये भी अलग अलग कंट्री में है जो लॉन्च होया हुआ है, तो इसके अलग अलग कंट्री के भी सॉफ्टवेयर अवेलेबल है, जो कि मैं आपको डाउनलोड करने के बारे में बताऊंगा और फ्लैश करने के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और फिर से क्लियर कर दूं, जो मेथड मैं आपको बताऊंगा आप अपने Redmi, MI या Poco के किसी भी डिवाइस के ऊपर फॉलो कर सकते हो। लेकिन हाँ, जो सॉफ्टवेयर मैं डाउनलोड करने के बारे में बताऊँगा ना, वो सॉफ्टवेयर आपको अपने डिवाइस का ही डाउनलोड करना है। ऐसा नहीं है कि भाई मैं बता रहा हूँ एनी का तो आपके पास poco M two Pro है तो आप उसमें भी एनी का डालने लग जाओ, ऐसा नहीं करना, ऐसे में आपका फ़ोन ख़राब हो जाएगा। बस आपके फ़ोन का जो नेम है और जो सॉफ्टवेयर सपोर्ट है ना, उसी का ही सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना है। लेकिन उसे पकड़ेंगे कैसे, चलिए आगे देखते हैं। तो सबसे पहले आपको डिटेक्ट करने के लिए कि आपके पास फ़ोन कौन सा है, उसका सॉफ्टवेयर कैसे हम सपोर्टेबल ढूंढ पाएंगे, उसके लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना आप प्ले स्टोर से, जिसका नाम है डिवाइस इन्फो एच डब्ल्यू। इससे रिलेटेड कई सारे अदर एप्लीकेशन भी मिलते हैं, उनमें भी आप चेक कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे बता रहा हूँ तो आपको समझने में आसानी होगी। इसे डाउनलोड कर लेना, काफ़ी छोटा पैकेज रहता है। उसके बाद आप इसे ओपन करना। सबसे पहले यहाँ पे आएगा जनरल, उसके बाद यहाँ पे एसओसी और उसके बाद सिस्टम। सिस्टम में आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे डिवाइस, प्रोडक्ट और बोर्ड। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे डिवाइस के नाम पे लिखा हुआ है एल I S A, उसके बाद प्रोडक्ट पे लिखा हुआ है एल I S A और I N. जो I N है ये कंट्री का कोड इंडिकेट करता है कि आप किस कंट्री का डिवाइस यूज कर रहे हो। तो मेरे पास इंडिया का है और इसलिए यहाँ पे I N लगा हुआ है। उसके बाद ये बोर्ड है, बोर्ड में भी एल I S A लगा हुआ है। तो तीनों में सेम आपको कॉमन दिखाई दे रहा है। और ये जो एल I S A है ये इस डिवाइस का कोड नेम है जो कि आपको हर सॉफ्टवेयर के अंदर फाइंड करना है कि ये कोड नेम लिखा हुआ है या नहीं। अगर ये कोड नेम नहीं लिखा हुआ है तो भाई आप जो सॉफ्टवेयर डालने वाले हो ना, वो आपके फ़ोन का सपोर्ट नहीं है और आपका फ़ोन ख़राब हो जाएगा। और ये क्लियरिफाई करने के लिए मेरे पास दूसरा डिवाइस है, इसमें भी मैं दिखाता हूँ, जो कि मेरे पास है ये mi 11x। इसमें भी मैंने सेम सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लिया अपने प्ले स्टोर से और इसे अगर मैं ओपन करता हूँ, उसके बाद जनरल के बाद एस ओ सी और सिस्टम पे जाता हूँ, तो आप देखो ये डिवाइस, प्रोडक्ट और बोर्ड, इनमें आपको लिखा हुआ मिलता है A L I O T H और लास्ट में I N लगा हुआ है तीनों के ऊपर, क्योंकि एक इंडियन डिवाइस है इसलिए यहाँ पे I N लगा हुआ मिल जाता है। तो आगे का स्टार्टअप का जो कोड नेम है ना, वही आपको सॉफ्टवेयर के अंदर भी फाइंड करना है कि वो कोड नेम आपको दिखाई दे रहा है या फिर नहीं दिखाई दे रहा है। तो चलिए अब मैं आपको फाइंड करके दिखाता हूँ कि कैसे हम पता करेंगे। तो उसके लिए सिंपल आपको पीसी पे आ जाना है या फिर आप अपने मोबाइल पे भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन सॉफ्टवेयर चेंज करने के लिए आपको पीसी की जरूरत पड़ेगी क्योंकि ये सेफ और ऑफिशियल टाइप का मेथड होने वाला है, ठीक है, जिसमें आपको कोई भी खास रिस्क नहीं रहेगा अगर आप अच्छे से ये सारे मेथड को समझ जाते हो तो। यहाँ पे आप देख पा रहे हो मेरे पास कई सारे डिवाइस है, जैसे कि 11 lite N E, 11 10 pro, ये तो अभी मैंने बेच दिया, Poco X two Pro, M two, M two Pro घर पे है फिलहाल, और ये है mi 11x वगैरह। तो इन सभी का मैं वीडियो देता रहता हूँ, तो आप या आपके फ्रेंड लोग यूज कर रहे हैं तो भाई उन्हें रिकमेंडेड कर देना मेरा चैनल। बट इसके अलावा बाकी डिवाइस है उस पर भी ये मेथड फॉलो कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको गूगल पे आना है और गूगल पे आने के बाद सर्च करना है सॉफ्टवेयर जो आप डाउनलोड करना चाहते हो। जैसे कि मैं आपको फॉर एग्जांपल अभी mi 11x है उसका सर्च करके दिखाता हूँ। यहाँ पे टाइप करेंगे MIUI Mi 11x download, ठीक है, यहाँ पे डाउनलोड कर देंगे। जो फर्स्ट पेज आपका ओपन होगा, किधर गया हमारा, इसमें एक्स डी है, ठीक है, ये वाला जो आप साइट देख रहे हो ना, सेमी फ्रेमवर्क अपडेट, इसे आपको ओपन कर लेना है। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका डिवाइस किस किस कंट्री में गया है और कौन कौन से सॉफ्टवेयर अवेलेबल है। ये सबसे बेस्ट साइट मैं मानता हूँ MIUI software को डाउनलोड करने के मामले में, और सारा जो फाइल होता है वो ऑफिशियल होता है, कोई भी मॉडिफाइड नहीं रहता, तो टेंशन मत लेना। तो ये देख सकते हो यहाँ पे mi 11x लिखा हुआ है। अब ये जो mi 11x है ना, अलग अलग कंट्री में अलग अलग नाम के साथ गया है। जैसे कि यहाँ पे ये है आपको के फोर्टी और poco f3 दिखाई दे रहा है। तो ये तीनों डिवाइस सेम है, बस कंट्री के हिसाब से इसका नाम बदल गया है। और ये है इसका कोड नेम जो कि अभी मैंने आपको फ़ोन के अंदर दिखाया था। अब आप यहाँ पे देख सकते हो poco f3 रसिया में गया हुआ है, mi 11x India में आया है, यानी एक ही डिवाइस से नाम चेंज हो गया है। उसके बाद ये ई ई ए का है, चाइना का है, इंडोनेशिया का है, यानी ये सॉफ्टवेयर अगर मैं डालूंगा ना अपने mi 11x के अंदर तो भाई मुझे MIUI का डायलर मिल जाएगा। और साथ साथ ये सारे सॉफ्टवेयर अगर आप डालते हो फास्ट बूट मेथड से तो आपके फ़ोन के अंदर ओ टी अपडेट भी आएगा, लेकिन इंडिया वाला ओ टी अपडेट नहीं आएगा। आपने अगर चाइना का डाल दिया है तो चाइना में जब भी ओ टी अपडेट मिलेगा ना तब आपको भी अपडेट मिल जाएगा। अगर आपने ग्लोबल का डाला है तो ग्लोबल का अपडेट आपको मिलेगा। अगर आपने इंडोनेशिया का डाला है तो इंडोनेशिया में जब भी अपडेट आएगा ना, जब आपको अपडेट मिलेगा। तो समझ गए अपडेट के मामले में तो ओ टी अपडेट वगैरह कर पाओगे। तो यहाँ पे सभी कंट्री का नाम दिया गया है, India, E A, Taiwan, Russia, global, Turkey, China, Indonesia वगैरह। तो इन सभी कंट्री में ये फ़ोन अवेलेबल है। अब डिपेंड करेगा आपके ऊपर कि आप कौन सा कंट्री का ओएस यानी सॉफ्टवेयर अपने फ़ोन में डालना चाहते हो, ठीक है। तो ये एग्जांपल हो गया। अनदर एग्जांपल की बात करें तो ये है मेरे पास Xiaomi का 11 lite NE जो कि मैं यूज कर रहा हूँ और इसी पे मैं मेथड बताऊंगा।
और यहाँ पे आप देख सकते हो एल I S A लगा हुआ है, इसमें भी कोड नेम सेम है, जैसे कि यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। तो ये जो सॉफ्टवेयर हुआ, यहाँ पे जितने भी सॉफ्टवेयर है ये सारे हमारे फ़ोन के सपोर्टेड है, बस कंट्री सबका डिफरेंट डिफरेंट है। तो इसी तरीके से आपको सॉफ्टवेयर पिक करना है जो कि आपके फ़ोन का सपोर्टेड रहेगा। अब ये ना हो कि मैं poco f3 यानी Mi 11x का सॉफ्टवेयर डालूँ और फ्लैश करने लग जाऊँ एनी के अंदर, तो अगर इस फ़ोन का सॉफ्टवेयर उस फ़ोन में डालोगे तो आपका फ़ोन डेड हो जाएगा या फिर फ्लैश नहीं होगा। तो ये गलती मत करना, अदरवाइज कुछ भी प्रॉब्लम होगा ना तो इसका जिम्मेवार सिर्फ और सिर्फ आप रहोगे। ओके, अब यहाँ पे देखो एक यहाँ पे लिखा हुआ है M I eleven L E. तो ये जो एल ई का नाम है ना, ये आप देख लो किस कंट्री में गया है। तो ये जो चाइना में हमारा फ़ोन गया है ना, वो है एल ई चाइना के नाम से है, और जबकि इंडिया में आया है और ग्लोबल और बाकी अदर कंट्री में गया है तो वो है फाइव जी एन ई के नाम से। तो यहाँ पे तुर्की है, Taiwan, Russia, India, Russia, India, global, E A और उसके बाद चाइना वगैरह। तो सारे नेम सेम दिखाई दे रहे हैं, बस यहाँ पे जो चाइना का है उसका नाम अलग है, बट ये डिवाइस एक ही है। और यहाँ पे अफसोस की बात कि यहाँ पे इंडोनेशिया का कोई भी रोम अवेलेबल नहीं है, यानी ये यानी ये फ़ोन इंडोनेशिया में नहीं गया था, तो भाई दिक्कत होगा आपको, भाई गूगल का डायलर ही मिलेगा सभी अलग अलग कंट्री में। लेकिन आप चाइना वाला रोम डालते हो तो आपको भाई डायलर मिल जाएगा और बाकी अदर चीज़ें भी मिलेगी। लेकिन हाँ, यहाँ पे आपको गूगल के एप्लीकेशन नहीं मिलते चाइना वाले रोम के अंदर, तो आपको अलग से गूगल वाला एप्लीकेशन वगैरह डालना पड़ेगा। चाहे आपके पास कोई सा भी डिवाइस हो, आप चाइना वाला रोम डालोगे, आपको अलग से प्ले स्टोर वगैरह है जो इंस्टॉल करना पड़ जाता है। अब डाउनलोड कैसे करना है, तो जब भी आप डाउनलोड करो तो ये रोम डाउनलोड करो फास्ट बूट वाला, ना कि रिकवरी, ठीक है। तो फास्ट बूट वाला जैसे कि मुझे चाइना वाला चाहिए, तो चाइना वाला किधर गया हमारा फास्ट बूट, तो किधर है किधर है किधर है भाई, ये है फास्ट बूट, देख, देख सकते हो यहाँ पे। अब यहाँ पे आपको आ जाना है सीधे यहाँ पे, ये रहा डाउनलोड का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज खुलेगा, यहाँ पे कोड नेम लिखा हुआ है डिवाइस का, जो कि मैंने अभी आपको फ़ोन में दिखाया था। इसका जो बिल्ड नंबर है वो है थर्टीन पॉइंट जीरो पॉइंट थ्री, और यहाँ पे ये है रिकवरी टाइप है, तो हमें रिकवरी नहीं चाहिए। ये है हमारा फास्ट बूट टाइप, तो यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अनदर पेज खुलेगा और आपकी डाउनलोडिंग है जो शुरू हो जाएगी, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो इस तरीके से आपको जो डाउनलोड कर लेना है, जो कि मैंने ऑलरेडी जो डाउनलोड कर रखा है। अब मैं फिलहाल आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो ये है मेरे पास xiaomi 11 lite ne, जिसमें ये फाइल आप देख पा रहे हो I N लगा हुआ है, जो कि कोड नेम है कंट्री का, तो इंडिया का है, ये भी इंडिया का है, ये भी इंडिया का है। इसमें कोई भी कोड नेम नहीं लगा हुआ है एल I S A के साथ, यानी ये चाइना वाला है जो कि मैं अभी डाउनलोड कर रहा था। और इसमें ग्लोबल लगा हुआ है, यानी ये ग्लोबल का है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे आपको साइट के ऊपर लेके जाता हूँ वापस से दिखाने के लिए, वेरीफाई करवाने के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ग्लोबल लगा हुआ है, ठीक है। और बाकी इसमें ई ई ए लगा हुआ है। तो अगर हम ई ई ए पे आएंगे तो इसमें ई ई ए का आपको टैग लगा हुआ मिल जाएगा एल I S A के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लगा हुआ है। अगर मैं इसे डाउनलोड भी करता हूँ तो आप देखना इसके कोड नेम में क्या लिखा हुआ मिलता है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो आपको ग्लोबल है उसके बाद यहाँ पे ई ई ए दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो एल I S A तो है बट उसके साथ कंट्री कोड लग गया। तो इस तरीके से आप पहचान पाओगे कि कौन से कंट्री का है। तभी मैं यहाँ पे फ्लैश करके आपको दिखाऊंगा।
चाइना वाला। इसे आपको सबसे पहले अनजिप करना होगा। तो आपके पीसी में विनरार तो होगा ही, इस पर आप डबल क्लिक कर देना। ये ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लगाता है, तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये ओपन हो चुका है। ये जो आपको फाइल दिखाई दे रहा है ना, इसे सेलेक्ट करना है। उसके बाद एक्सट्रैक्ट टू पे क्लिक करना है। अब ये जो विंडो आपका ओपन होगा, इसमें आपको कोई भी अदर फोल्डर सेलेक्ट नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ सी ड्राइव ही सिलेक्ट करना है। बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि अदर फोल्डर सेलेक्ट कर लेते हैं, अलग फाइल सेलेक्ट कर लेते हैं या डेस्कटॉप एक्सट्रैक्ट कर देते हैं। ऐसे में आपका फ्लैशिंग में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आता है। इसलिए अगर आप नए हो, फर्स्ट टाइम कर रहे हो, तो मैं रिकमेंडेड करूँगा कि सी ड्राइव में इसे आप अनजिप करो। तो सी ड्राइव सेलेक्ट करेंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे एक्सट्रैक्ट होना शुरू हो चुका है, तो थोड़ा सा वेट करेंगे फिर से। मैं इस वीडियो को काफ़ी डिटेल में लेके जा रहा हूँ ताकि आप फर्स्ट टाइम ये चीज़ करने वाले हो ना अपने फ़ोन के साथ, तो सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाए और डाउट क्लियर हो जाए। लेकिन आपको ऑलरेडी पता है तो मैं भी ये वीडियो आपके लिए बोरिंग हो जाएगा और पता ही है तो फिर देखने की ज़रूरत ही नहीं है। और इसका टाइटल क्या मैं रखूँगा मैं खुद श्योर नहीं हूँ, क्योंकि इस टॉपिक के ऊपर कई सारे टाइटल डिसाइड हो सकते हैं। जैसे कि हमारे फ़ोन का सॉफ्टवेयर कैसे चेंज करें, MIUI का फास्टबूट रोम कैसे फ्लैश करें, चाइना रोम कैसे फ्लैश करें, ग्लोबल रोम कैसे फ्लैश करें, या फिर जो भाई हम स्टॉक पे वापस कैसे जाए किसी custom rom से। जैसे कि आप custom rom यूज करो वापस आपको स्टॉक पे जाना है तो मेथड सेम होगा। तो जितना भी मैं यहाँ पे नाम लिया है टाइटल का ना, वो सब टाइटल का सेम मेथड होने वाला है जो कि मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। आप custom rom डाल रखे हो, रूट कर रखे हो, टी डॉलर पे डाल रखे हो, आपको वापस स्टॉक पे आना है ताकि आपको ओ टी अपडेट मिल सके। तो मेथड यहाँ पे सेम करना, बस हाँ जिस कंट्री पे आपको जाना है ना उसी का आपको सॉफ्टवेयर यहाँ पे यूज करना है। अभी तो मैं बस आपको चेंज करके दिखा रहा हूँ चाइना वाला। आपके पास इंडिया का है तो आप इंडिया का वापस से फ्लैश कर सकते हो, ग्लोबल पे जाना है तो ग्लोबल पे फ्लैश कर सकते हो, और जो भी सॉफ्टवेयर डालोगे उसका ओ टी अपडेट आपको इन फ्यूचर देखने को मिलेगा जब भी उस कंट्री में O T update roll out किया जाएगा। अब ये फिलहाल अनजिप हो चुका है। मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ कि इसका जो साइज हमें देखने को मिल जाता है ना, ये जो साइज है हमारा कितना गया भाई, five point seven seven G B का है। और ये साइज़ हर एक डिवाइस के अनुसार अलग अलग होता है, सबका सेम साइज नहीं होता। लेकिन जैसे आप इसे अनजिप करोगे इसका साइज काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। मैंने सी ड्राइव में डाला है, ये अनजिप हो चुका है। यहाँ पे अगर मैं प्रॉपर्टी चेक करूँ तो ये दस जी बी के आसपास जा चुका है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना कि भाई फाइल में साइज में कैसे चेंज आ गया। और जब भी आप पीसी से फ्लैश करोगे उसका जो फॉर्मेट होगा ना वो टी जी जेड होगा, फास्टबूट के लास्ट में टी जी जेड लगा हुआ रहता है। और जो ओ टी अपडेट हमें मिलता है हमारे अपडेटर के अंदर ना, उसका जो नेम होता है उसके लास्ट में आपको लिखा हुआ मिलता है जिप, यानी जिप फाइल जो कि आप रिकवरी यानी टी डॉलर पी का यूज करते हुए फ्लैश कर सकते हो या फिर अपने अपडेटर से फ्लैश कर सकते हो अगर ऑफिशियल है तो। अदरवाइज पीसी के लिए आपको टी जी जेड ही यूज करना पड़ेगा। अब एक टूल की जरूरत पड़ेगी जो कि हमारा फ्लैशिंग टूल है, जिसकी हेल्प से आप फ़ोन में फ्लैश कर पाओगे। तो उसे आप अपने गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको गूगल पे आना है, टाइप करना है mi flash tool. मैं ओल्ड वाला टूल यूज करता हूँ जो कि आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, आप चाहो तो लेटेस्ट यूज कर लो, जो कि यहाँ पे ये साइट मिला। इसमें देख सकते हो हर एक ईयर नया नया टूल आते रहता है जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। इनमें से कोई भी आप टाइप करो और डाउनलोड कर लो, जो कि ये यूजर इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो मैं डाउनलोड कर रखा हूँ, बस मैं आपको बता रहा हूँ, आप लेटेस्ट वाला यूज कर लेना। तो यहाँ पे डाउनलोडेड है, बस उसे आपको अनजिप करना है, जो कि मैंने यहाँ पे अनजिप कर रखा है। mi flash tool है, इसे अनजिप करने के बाद इस तरीके से आपको फाइलें देखने को मिलेगी, जिसमें एक सिमिलर फाइल होगा xiaomi फ्लैश। इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते ही परमिशन लेगा, उसके बाद ये ओपन हो जाएगा। ओपन हो गया सेम विंडो जैसा कि मैंने आपको दिखाया था। उसके बाद जहाँ पे आपने फाइल को अनजिप किया है जो कि सी ड्राइव है, उसे आपको ओपन करना है। ये रहा फाइल, इसे आपको ओपन कर लेना है फिर से। अब ऊपर जो दिखाई दे रहा है द पी सी लोकल वगैरह, इस पर आपको क्लिक करना है, ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप इसे कॉपी कर लो, कंट्रोल सी से भी कर सकते हो। अब टूल को ओपन करो, जो कि टूल आपने यहाँ पे ओपन कर रखा है। यहाँ पे जो सेलेक्ट वाला एरिया है इस पर क्लिक करो। स्टार्टिंग में कुछ दिखाई नहीं देता है, मैंने फ्लैश किया इसलिए यहाँ पे नाम दिखा रहा है mi 11x का। इस पर सिलेक्ट करो, क्लिक करो, करो सिलेक्ट ऑल। अब यहाँ पे आप कर दो पेस्ट, ठीक है। अब देख सकते हो हमारा जो एल I S A वाला डिवाइस का नाम आ चुका है। अब क्या करना है, आपको अपने फ़ोन के ऊपर आना है और ये मेथड करने से पहले एक चीज़ की कंडीशन होनी चाहिए, वो है आपके फ़ोन का बूट लोडर का अनलॉक होना। अगर आपके फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक नहीं है तो भाई ये मेथड काम नहीं करेगा। और बूट लोडर अनलॉक है तो भी आपके फ़ोन के अंदर कोई भी फोटो, डेटा, स्टोरेज, कुछ भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसका बैकअप ले लेना, क्योंकि सब कुछ यहाँ पे जो डिलीट हो जाता है। तो उसके बाद बैकअप लेने के बाद आपको फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है। अब जो भी आपका फ़ोन है, किसी भी फ़ोन के अंदर आप मेथड फॉलो कर रहे हो, उसका power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जो कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। कुछ ही सेकंड में आपका फ़ोन के ऊपर फास्ट बूट लोगो अपीयर हो जाएगा। अगर आपके पास ओल्ड डिवाइस है तो वहाँ पे मी बनी दिखाई देगा, न्यू डिवाइस है तो उसमें सिंगल लाइन लिखा हुआ मिल जाएगा। अब आपको अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है डेटा केबल से, जो डेटा केबल आपके फ़ोन के साथ आया होगा उसी का यूज कर लेना या कोई अदर भी। यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो रिफ्रेश है ना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और सम टाइम ये जो फ़ोन यहाँ पे डिटेक्ट हुआ है ना कोड के साथ, कई बार डिटेक्ट नहीं होता ड्राइवर की कमी होने की वजह से, तो आप अपने पीसी में ड्राइवर को इंस्टॉल कर लेना, उसके बाद ये डिटेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, एक क्लीन ऑल। क्लीन ऑल अगर आप यूज करोगे तो आपके फ़ोन के अंदर ओएस फ्लैश हो जाएगा। अगर आप चेंज करोगे तो भी, अगर मेन वाला डाल रहे हो यानी जो ऑफिशियल है वही डाल रहे हो तो भी फ्लैश हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे ये ऑप्शन सेलेक्ट करके और फ्लैश कर देते हो ना, तो आपका जो फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक है वो दोबारा रीलॉक हो जाएगा और नेक्स्ट टाइम आपको रोम चेंज करने के लिए, टी पे डालने के लिए फिर से बूट लोडर को अनलॉक करना पड़ेगा, जो कि आपने स्टार्टिंग में किया था। और ये मेथड जब ही यूज करना जबकि आपके फ़ोन के अंदर कुछ इशूज आ गए हैं और आप केयर जाने वाले हो अपने फ़ोन को दिखाने के लिए, तब अपने फ़ोन को लॉक करके ही जाना, क्योंकि आजकल Xiaomi वाले स्कैम कर रहे हैं और बूट लोडर अनलॉक के बाद कहेंगे कि आपका वारंटी खत्म हो चुका है, जबकि ऐसा है जो होता नहीं है। Xiaomi खुद क्लेम कर रखा है कि आप बूट लोडर अनलॉक करके यूज कर सकते हो, लेकिन पैसे लेने के चक्कर में भाई सर्विस सेंटर वाले आपको लूटने की कोशिश करते हैं। इसलिए मैं राय दूंगा कि जब भी आप केयर जाओ तो इस ऑप्शन का यूज करके फ्लैश कर लेना सॉफ्टवेयर को और उसके बाद जाना। और हाँ, फ्लैश करोगे तो आपका जो इंडिया का डिवाइस है तो इंडिया का ही रोम फ्लैश करना, चाइना का या ग्लोबल का नहीं, अदरवाइज वैसे में आपका वारंटी खत्म हो जाता है अगर केयर पहुंच जाते हो तो।
तो जब भी केयर जाना है, आपका इंडिया का डिवाइस है, इंडिया का रोम डालो और लॉक कर लो, ठीक है। मैं फिलहाल चाइना का डाल रहा हूँ और मैं यहाँ पे क्लीन ऑल रखूँगा क्योंकि मुझे बूटलोडर लॉक नहीं करना। आप यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे और फ्लैश पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे प्रोसेसिंग शुरू हो गया है। ये एक अलग अलग डिवाइस में अलग अलग टाइम लेता है, तो आपको देखना होगा कि कब ये कंप्लीट होता है और कब आपका फ़ोन है जो मैनुअली बूट कर जाता है। और अगर यहाँ पे कोई भी एरर वगैरह आता है ना, तो आपने अनजिप करने में कुछ दिक्कत कर दी होगी या गलत फोल्डर सेलेक्ट कर लिया होगा, उसकी वजह से यहाँ पे फ्लैशिंग में एरर आ रहा है। अदरवाइज अगर आपका डिवाइस का कोड नेम सही है, सेम सॉफ्टवेयर आपने डाल रखा है जो कि आपके फ़ोन का सपोर्टेड है, तो कोई भी दिक्कत नहीं आता। फिर भी अगर प्रॉब्लम आता है, डाउट आता है, तो आप ट्विटर पे या टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हो ग्रुप वगैरह को, और वहाँ से हेल्प ले सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कंप्लीट फ्लैश हो गया और हमारा फ़ोन है जो बूट कर रहा है, मैंने कुछ भी नहीं किया है, सब ऑटो हो रहा है यहाँ पे। और जो यहाँ पे टाइम लगा है वो है 481 सेकेंड। तो ये जो सेकेंड है बहुत ज़्यादा लिया है, किसी किसी फ़ोन में बहुत कम लेता है, तो ये इस पर डिपेंड मत करना, बस यहाँ पे सक्सेस होना चाहिए। और किसी किसी में ये एरर भी आ जाता है, लेकिन मेन मैटर करता है कि हमारा फ़ोन यहाँ पे बूट हो रहा है या फिर नहीं। तो अब यहाँ पे ये ऑन होगा, उसके बाद मुझे सेटअप कंप्लीट करना पड़ेगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पे मेरा ओएस चेंज हो चुका है और यहाँ पे MIUI का डायलर वगैरह आ चुका है। और ये जो मेथड मैंने आपको बताया ना, इसकी हेल्प से आप अपने फ़ोन को अपग्रेड या डाउनग्रेड भी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपका फ़ोन का अपडेट आ गया MIUI 13 के ऊपर, जो कि आपको पसंद नहीं आ रहा, आप ओल्ड वाले अपडेट पे जाना चाहते हो, तो वही वापस आपको अपने साइट पे आना है और ओल्ड वाला आपको जो ढूंढना है कि यहाँ पे है या नहीं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो 13.1 है, यहाँ पे 12.5 है, तो जो ओल्ड आपको चाहिए वो आप सेलेक्ट कर लो और डाउनलोड कर लो और उसका सेम फ्लैश कर दो। तो इस मेथड को फॉलो करते हुए आप अपग्रेड कर सकते हो, डाउनग्रेड कर सकते हो, रोम चेंज कर सकते हो, बूट लोडर को रिलॉक कर सकते हो या फिर विदाउट रिलॉक किए हुए भी फ्लैश कर सकते हो। कुछ भी कर सकते हो फास्टबूट से रिलेटेड, बस आपको क्या काम करना है वो आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, इसका सेटअप कंप्लीट करके मैं आपको दिखाता हूँ। अब डेटा केबल वगैरह की हमें जो कोई भी ज़रूरत नहीं है और ना ही पीसी की, अब सिर्फ फ़ोन को हमें सेटअप करना है। यहाँ पे एक बहुत बड़ी गलती हो गई, वो ये कि मुझे फ्लैश करना था यहाँ पे चाइना वाला रोम, लेकिन मैंने बाय मिस्टेक गलती से ध्यान नहीं दिया और मैंने ग्लोबल का रोम फ्लैश कर दिया। डिवाइस तो मेरा इंडिया का है बट फ्लैश हो गया यहाँ पे ग्लोबल वाली चीज़ें, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि MIUI वर्जन मेरा चेंज हो गया, जो कि 5 था अब ये 4 आ चुका है। और यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा आपको मी स्टोर, मी कम्युनिटी वगैरह देखने को मिल रहा है, जबकि ये इंडिया में बैन था। अगर मैं आपको टूल के ऊपर दिखाऊं तो आप देखो यहाँ पे टूल के अंदर जो कोड है वो लीसा और ग्लोबल लगा हुआ है, जबकि ग्लोबल का नाम ही नहीं था हमारे चाइना वाले रोम के अंदर। तो ये छोटी सी गलती हो गई, बट डोंट वरी, मैं आपको दोबारा फ्लैश करके दिखा देता हूँ, इससे आपको और भी आइडिया लग जाएगा। दो रोम फ्लैश करूँगा तो, तो मैंने यहाँ पे चाइना वाले को अनजिप कर दिया है, जो कि आप देख सकते हो सिर्फ लीसा इमेज है, ग्लोबल का नाम नहीं है। इसे मुझे सेलेक्ट करना था, जबकि मैंने ऊपर वाले को सिलेक्ट कर लिया। तो इसे फिर से सिलेक्ट करूंगा, टूल पे आऊँगा, यहाँ पे मैं कंट्रोल ए और कंट्रोल we, अब यहाँ पे ग्लोबल का नाम हट चुका है, ठीक है, एक बार रिफ्रेश कर लेंगे, ये हट गया। अब हमारे फ़ोन को दोबारा स्विच ऑफ करेंगे और फास्टबूट मोड में ऑन कर लेंगे। ऑफ हो गया। अब यहाँ पे power button and volume down on हो गया। अब यहाँ पे हम डेटा केबल को कनेक्ट करेंगे, कनेक्ट हो गया, रिफ्रेश करेंगे। मुझे लॉक नहीं करना है इसलिए मैं यहाँ पे क्लीन ऑल पे रखूंगा। अगर ये लॉक मैं कर देता और गलती से गलत रोम सेलेक्ट हो जाता गलत रीजन का, तो मुझे दोबारा अनलॉक करना पड़ता। इसलिए अच्छा रहता है कि आप लॉक मत करो, जब केयर जाना हो दिखवाने के लिए ना, जब भी आप लॉक करो तो सही रहेगा। अब यहाँ पे रिफ्रेश हो गया और क्लीन पे। अब फिर से थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, तो डायरेक्ट मिलते हैं कंप्लीट होने के बाद। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्लैश कंप्लीट हो गया और इसमें टाइम लगा हुआ है 432 सेकेंड का, और यहाँ पे भी सक्सेस हो चुका है। मैंने क्लीन ऑल किया है और यहाँ पे मैंने सेटअप कंप्लीट कर लिया है। और जैसे इस पर टैप करूँगा ये आ जाएगा हमारे होम स्क्रीन पे, पीसी वगैरह की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पे हुलिया चेंज हो गया है, क्योंकि मैंने इस बार जो चाइना वाला है जो रोम डाला है, जो कि चाइना वाले लुक में आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, जिसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक अपडेट भी नज़र आ गया, क्योंकि मैंने यहाँ पे जो फ्लैश किया है वो है हमारा 12.5.9, यानी इसके पहले ये 13 पर था, तो एक तरीके से ये डाउनग्रेड हो चुका है। अब चाइना में जब भी कोई ओटी अपडेट आएगा ना, वो मुझे मिल जाएगा। इसके पहले मैंने जो ग्लोबल डाला था वो अगर मैं कंटिन्यू यूज करता और उसका अपडेट आता तो वो भी मुझे देखने को मिलता। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे 13.0.1 का अपडेट आया हुआ है चाइना में, जो कि फोर जी के आसपास का है, और ये मुझे भी मिल गया। मेरा डिवाइस तो इंडिया का है, बट अब ये सॉफ्टवेयर की वजह से चाइना का बन चुका है, इसलिए चाइना वाला अपडेट आता रहेगा। तो मैं चाहूँ तो यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ, सेम चीज़ें आप भी कर सकते हो। अगर मैं होम पे आऊँ तो आप देखो कई सारे चाइना वाले एप्लीकेशन वगैरह देखने को मिल रहे हैं, और यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दे रहा है गूगल का कोई भी एप्लीकेशन और ना ही प्ले स्टोर। लेकिन अगर आपको गूगल का एप्लीकेशन या प्ले स्टोर डाउनलोड करना है तो उसके लिए आपको गेट ऐप पे आना होगा, यहाँ पे एग्री वगैरह कर लेना है और एक्सेप्ट करना है। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है गूगल प्ले स्टोर। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे टाइप किया, गूगल प्ले स्टोर आ गया। बस यहाँ पे मुझे इसे अपडेट कर लेना है, उसके बाद यहाँ पे प्ले स्टोर इंस्टॉल हो जाएगा और साइन इन करके आप गूगल वाले सारी सर्विसेज वगैरह भी यहाँ पे यूज कर पाओगे। उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा आप लोगों के लिए और आपके सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि मैंने हर एक पॉइंट को काफ़ी डिटेल से बताया है, जिसकी वजह से वीडियो भी लॉन्ग हो गया है। बट आप नए यूजर्स हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और भाई अगर वीडियो पसंद आया है और भाई इसके पीछे मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया है, तो मेरा एक ही डिमांड रहेगा यार, लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और भाई चैनल के ग्रो और सपोर्ट के लिए प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, ठीक है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, जो कि काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगा हर बार की तरह, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।